Hello friends, welcome to GATE Excellence. अपन बात कर रहे थे electromagnetic theory और लास्ट लेक्चर के अंदर अपन ने ग्रेडियंट पढ़ा था और Vector Calculus को स्टार्ट किया था। आज अपन पढ़ने वाले हैं divergence क्या होता है, divergence की फिजिकल मीनिंग क्या होती है और इसका EMT में कहाँ एप्लीकेशन होता है, वो सारी बातें अपन करने वाले हैं divergence के बारे में। तो आप हेडिंग डालो आज divergence ऑफ वेक्टर फील्ड। आप हेडिंग डालो divergence of a vector field A. क्या बात करते हैं, divergence of a vector field A की बात करने वाले हैं। और अपन ने जब अपन ने EMT में मतलब कोऑर्डिनेट सिस्टम पढ़े थे तो अपन ने स्केलिंग फैक्टर के बारे में बात की थी। किसकी बात की थी? स्केलिंग फैक्टर और इनके रिलेशन बताया था। एक्स वाई जेड होता अपन का कार्टेशियन में, सिलेंड्रिकल में होता था रो फाई जेड होता था और स्फेरिकल में होता था आर थीटा फाई। और अपन का जो नॉर्मल पैरामीटर होता था उनका स्केलिंग फैक्टर वन होता है, आपको दिमाग में होना चाहिए। जैसे ये भी कैसे नॉर्मल है, फाई कैसा एंगुलर पैरामीटर, एंगुलर पैरामीटर का कुछ अलग होगा, वो उनको आप छोड़ दो। आर क्या, आर भी क्या है, नॉर्मल पैरामीटर है। ये फाई कैसा एंगुलर पैरामीटर है, तो इसका स्केलिंग फैक्टर कितना हो जाएगा, फाई के जस्ट पहले क्या आ रहा है, रो आ रहा है, इसका स्केलिंग फैक्टर रो हो जाएगा। थीटा कैसा एंगुलर पैरामीटर है, तो इसका स्केलिंग फैक्टर क्या कितना हो जाएगा, आर हो जाएगा। ये फाई भी कैसा है, जब स्फेरिकल की बात करता हूँ तो ये मत सोचना इस फाई का स्केलिंग फैक्टर भी रो हो जाएगा, नहीं, इस फाई का स्केलिंग फैक्टर हो जाएगा R sine theta, R sine theta कितना हो जाएगा, आर साइन थीटा। और मैं इन तीनों के लिए फॉर्मूले लिखने की बात कभी नहीं करूंगा, जनरली मैं इन तीनों को एज्यूम कर लूंगा यू वी और डब्ल्यू में, और इनके स्केलिंग फैक्टर एज्यूम कर लूंगा H one H two H three. मैं इसके टर्म में फॉर्मूला लिखूंगा कि इन जनरली ये कोई ये कोई है अपना है ना कोऑर्डिनेट सिस्टम नहीं है, तीनों को जनरली मैंने यू वी और डब्ल्यू से लिख दिया, इनके scaling factor H one H two H three हो जाएगा। जब ये मेरा मतलब कोऑर्डिनेट सिस्टम स्फेरिकल होगा तो यू आर हो जाएगा, वी थीटा हो जाएगा, डब्ल्यू फाई हो जाएगा, एच वन वन हो जाएगा, एच टू आर हो जाएगा, H three R sine theta हो जाएगा। आई होप यहां तक आपको समझ आ गया होगा। अब अपन बात करते हैं, क्या किसकी बात करेंगे, divergence और इसकी फिजिकल मीनिंग क्या होती है। ओ पे वेक्टर फील्ड है, किसी वेक्टर फील्ड की अपन divergence की बात करने वाले हैं। मैं इस मैं अब इस कोऑर्डिनेट सिस्टम में बात करूंगा जो मैंने तीनों का जनरल ले रखा है ना। आपको अगर किसी में कन्वर्ट करना है तो यू वी की जगह की जगह इनको ट्रांसफर कर दो, एच वन एच टू की जगह इनकी वैल्यू पुटअप करो तो आपको उस कोऑर्डिनेट सिस्टम में वैल्यू मिल जाएगी। मान लो एक वेक्टर फील्ड है, क्या एक वेक्टर फील्ड ए है, मैं बात करूंगा यू वो वी और डब्ल्यू के करस्पॉन्डिंग ही बात करूंगा, एक्स वाई जेड में आप कन्वर्ट कर सकते हो। तो A U A U cap plus A V A V cap plus A W A W के। आई होप यहाँ तक आपको समझ आ गया। ये एक कोई वेक्टर फील्ड मैंने एज्यूम कर ली, U V W coordinate system के अंदर मैंने बात कर ली, और इस कोऑर्डिनेट सिस्टम को आप किसी भी कोऑर्डिनेट सिस्टम में कन्वर्ट कर सकते हो। आपको वैल्यू पुट कर, पुटअप करनी है और स्केलिंग फैक्टर की वैल्यू पुटअप करनी है, तो आप किसी भी कोऑर्डिनेट सिस्टम के अंदर पुटअप कर सकते हो। Divergence का मतलब क्या होता है, डेल डॉट ए होता है। क्या होता है, डेल डॉट इस वेक्टर फील्ड ए होता है। इसको बोला जाता है divergence of a vector field A. क्या बोला जाता है, divergence of a vector field A. और इसकी वैल्यू क्या होती है ये आपको याद रखना ही पड़ेगा। H one H two H three, सबसे पहले नीचे H one H two H three का क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई करेंगे। क्या करेंगे, H one H two H three को मल्टीप्लाई करेंगे। फिर क्या हो जाएगा, फिर एक ब्रैकेट बना दो। सबसे पहले क्या हो जाएगा, del A U upon del U, और यहाँ पर आपके दिमाग में होना चाहिए ए यू लिखते हो ना आप, तो यहाँ कुछ मत करना, यहाँ ए यू करने से पहले आप यहाँ पर H two H three A U करना पड़ेगा। ये फॉर्मूले आप रटो और H one H two H three की अगर आप वैल्यू पुटअप करोगे ना तो आप सब मिल जाएगा, सारे कोऑर्डिनेट सिस्टम के अंदर आपको फॉर्मूले मिल जाएगा। फिर क्या मिलेगा, del H one H three U के बाद में वी अपॉन डेल वी, फिर क्या मिलेगा, डेल अपॉन डेल डब्ल्यू, यहाँ क्या मिल जाएगा, एच वन एच टू और ए डब्ल्यू मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा, और ये क्या होती है, एक स्केलर क्वांटिटी होती है। आपको पता है डॉट प्रोडक्ट हमेशा क्या है, इनका रिजल्ट एक स्केलर ही होता है। क्या होता है, एक स्केलर फील्ड मिलेगी। क्या मिलेगी, एक स्केलर फील्ड ही मिलेगी। ये फॉर्मूले आपके दिमाग में होना चाहिए। यहाँ पर फिक्स है वन, एक दो बार आप प्रैक्टिस करोगे तो आपके दिमाग में सेट हो जाएगा। One by H one H two H three हो जाएगा। यहाँ पर ये क्या आ रहा है, del upon del U, U के करस्पॉन्डिंग क्या है, पार्शियल अपन का क्या है, डिफरेंशिएशन है। यहाँ पर यू है तो एच वन को छोड़ दो, एच वन को छोड़ोगे तो क्या हो जाएगा, H two H three A U. यहाँ पर वी है तो एच टू को छोड़ दो तो क्या हो जाएगा, H one H three A V हो जाएगा। और यहाँ पर क्या है, डब्ल्यू है तो एच थ्री को छोड़ दो, H one H two A W हो जाएगा। आई होप यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। अगर मैं बात करूंगा, मान लो मेरे पास स्फेरिकल कोऑर्डिनेट सिस्टम है तो उसका एच वन कितना होता है, वन होता है, एच टू कितना होता है, आर होता है, एच थ्री कितना होता है, आर होता है। तो यहाँ क्या हो जाएगा, one upon R square sine theta होगा नहीं होगा, बिल्कुल। यहाँ पर कितना हो जाएगा, del upon del U, H two into H three, H two R है, H three R sine theta है, तो क्या कितना हो जाएगा, R square sine theta A R हो जाएगा। फिर कितना हो जाएगा, R sine theta A theta upon A upon कितना हो जाएगा, डेल थीटा हो जाएगा। यहाँ पर कितना हो जाएगा, डेल अपॉन डेल फाई हो जाएगा। और यहाँ कितना हो जाएगा, simply R A A ये फाई हो जाएगा, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, डेल अपॉन डेल फाई हो जाएगा। कुछ नहीं, आपको अगर किसी भी कोऑर्डिनेट सिस्टम में कन्वर्ट करना है, मान लो आपको इसको इसमें कन्वर्ट करना है, किसमें, स्फेरिकल में, तो u की जगह r रख दे, v की जगह w रख दो, और v की जगह कितना रख दो, थीटा रख दो, w की जगह फाई रख दो, h1 की जगह वन पुटअप कर दे, h2 की जगह r पुटअप कर दो, और h3 की जगह r sine theta put up करो, तो आपकी सारी वैल्यू, ये फॉर्मूला सारे कोऑर्डिनेट सिस्टम में क्या हो जाएगा, कन्वर्ट हो जाएगा। और ये होता है किसी भी वेक्टर फील्ड का क्या होता है, divergence होता है। इसकी एक प्रॉपर्टी आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वो याद होनी चाहिए। जैसे आपको डेल ऑफ दो वेक्टर फील्ड का या तो आपको सम करके देगा, तो यहाँ तो कुछ नहीं है, क्या होता है, डोर तो सम पे क्या होता है, बढ़ जाता है डेल वी, या आपको एक ये डेल दे देगा और स्केलर फील्ड से मल्टीप्लाई करके कोई वेक्टर फील्ड दे देगा, तो आप कुछ मत करो, ऐसे मत कि ये कांस्टेंट है तो बाहर आ जाएगा, एक बार तो आप लिख के आ जाओ बाहर, अंदर क्या कितना बचेगा, डेल डॉट ए बचेगा, फाई को मैं लेके आ गया बाहर, एक बार फाई का इसके साथ क्या हो जाएगा, ग्रेडियंट हो जाएगा, डेल फाई डॉट ए। ये क्या वेक्टर फील्ड, फिर वेक्टर फील्ड का वेक्टर फील्ड के साथ क्या हो जाएगा, डॉट हो जाएगा। आई होप यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। फिर अगर ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, दो वेक्टर फील्ड का अगर आपको क्रॉस करके देना, इनके प्रूफ की कहीं कोई जरूरत नहीं है आपको। अगर ये मैं जो प्रॉपर्टी लेकर आऊं कर लोगे ना, तो एक भी क्वेश्चन EMT में गलत होने वाला नहीं है, ये मैं गारंटी लेकर देता हूं। डेल ए क्रॉस बी देना तो आप कुछ मत करना, सबसे पहले डेल के पास में क्या ए है तो उसका इसके साथ क्या ले लो, अभी मैं बताऊंगा, इसको बोलते हैं Curl, क्या बोलते हैं, Curl बोलते हैं। फिर जो पीछे बच जाएगा उसका डॉट लो, क्या लोगे, डॉट। आपको पता ही वेक्टर फील्ड है, ये भी वेक्टर फील्ड है, इनका डॉट क्या होगा, स्केलर होगा, क्योंकि एक स्केलर क्वांटिटी है तो इधर भी स्केलर होनी चाहिए। फिर क्या हो जाएगा, बीच में माइनस, फिर जो इससे थोड़ा दूर है, दूर क्या है, बी है, तो डेल क्रॉस बी वेक्टर, फिर कितना आ जाएगा, डॉट। इस प्रॉपर्टी पे क्वेश्चन बना हुआ है, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है। आपको बोलेंगे ना कि दो वेक्टर फील्ड ए और बी जिनका जिनका Curl कितना है, जीरो है, क्या दो वेक्टर फील्ड ए है और बी है, उनका Curl कितना है, इसको बोला जाता है Curl बोला जाता है, क्रॉस प्रोडक्ट जो अपन आगे पढ़ेंगे, उनका Curl कितना है, जीरो है, तो उनके क्रॉस प्रोडक्ट का divergence कितना होगा, ये क्वेश्चन पूछा हुआ है कि दो वेक्टर फील्ड हैं उनका Curl कितना है, जीरो है, मतलब डेल क्रॉस ए जीरो है, डेल क्रॉस बी जीरो, तो ये पूरा टर्म कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और पूछेगा उनके क्रॉस प्रोडक्ट का divergence कितना होगा, तो सिंपली कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। आई होप यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। और ये प्रॉपर्टी भी इंपॉर्टेंट है आपके, ये प्रॉपर्टी तो मैथमेटिक्स के अंदर पूछी हुई है, क्या मैथमेटिक्स में GATE में आ रखी है, इस प्रॉपर्टी को आपको पता होना चाहिए। आई होप ये तीनों प्रॉपर्टी आपको समझ आ गई होगी। अब देखो divergence का फिजिकल सिग्निफिकेंस क्या होता है उसकी बात करेंगे। मान लो ये कोई एक वेक्टर फील्ड है, ये कोई पॉइंट मान लो पी है और वेक्टर फील्ड ऐसे है कि इससे वेक्टर फील्ड बाहर निकल रही है, क्या वेक्टर फील्ड बाहर निकल रही है ऐसे कोई, ये कोई पॉइंट पी है, इससे वेक्टर फील्ड ऐसे कोई वेक्टर फील्ड है ए, ए को मैं बोलता हूँ वेक्टर फील्ड। आप अगर इस वेक्टर फील्ड ए का divergence लेते हो कहां पर, एट द पॉइंट पी पर, तो क्या मिलेगा, ग्रेटर देन जीरो मिलेगा। क्यों? किसी भी फील्ड का divergence अगर किसी पॉइंट पे ग्रेटर देन जीरो मिल रहा है तो मतलब वो पॉइंट उस फील्ड के सोर्स की तरह काम करेगा। किसकी तरह काम करेगा, सोर्स की तरह करेगा। यानी उस पॉइंट से फील्ड लाइंस क्या रही है, निकल निकलती रहेगी। यहां से देखो फील्ड लाइन निकल रही है, क्या हो रही है, डाइवर्ज हो रही है, निकल रही है। तो निकल रही है तो इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे क्या हो जाएगा, divergence पॉजिटिव आएगा। पॉजिटिव क्यों आएगा, क्योंकि पॉइंट एक सोर्स की तरह कार्य करेगा। जब फील्ड के अंदर कोई पॉइंट अगर सोर्स की तरह काम करता है तो उस पॉइंट का divergence हमेशा क्या आएगा, पॉजिटिव ही आएगा। अगर फील्ड के लाइंस, फील्ड के अंदर कोई पॉइंट पी अगर सिंक की तरह काम करता है, किसकी, फील्ड लाइंस का सिंक हो रहा है वहां पर, तो हमेशा ध्यान रखना ये कोई पॉइंट पी है, यहाँ पर क्या फील्ड लाइंस आके डाइवर्ज हो रही है, मतलब सॉरी कन्वर्ज हो रही है, यहाँ पर आके मिल रही है इस पॉइंट पी पे, तो ये पॉइंट क्या हो जाएगा, इस फील्ड लाइंस, अगर मैं वेक्टर फील्ड ए मान लो वेक्टर फील्ड ए है, वेक्टर फील्ड ए का divergence लेता हूँ एट द पॉइंट पी, तो क्या मिलेगा, नेगेटिव मिलेगा। अगर फील्ड के अंदर कोई पॉइंट एक सिंक की तरह काम करेगा, यानी वो फील्ड लाइंस का सिंक बनेगा ना, तो वहां पर divergence की वैल्यू क्या मिलेगी, नेगेटिव मिलेगी। आई होप यहां तक आपको समझ आ गया होगा। अगर मान लो कोई फील्ड लाइन ऐसे है और यहाँ पर मेरा कोई पॉइंट मान लो पी है, यहाँ पर ये तो ना तो सिंक की तरह काम करेगा ना कोई सोर्स की तरह काम करेगा। यहाँ तो मतलब जितनी फील्ड लाइंस इस पॉइंट पी की तरफ आ रही है उतनी कुत्ती क्या हो रही है, निकल रही है, नहीं निकल रही, बिल्कुल। यानी मान लो ये मान लो यहाँ से एक फील्ड लाइन आएगी तो एक ही तो आगे जाके निकलेगी, पास होगी, जितनी फील्ड लाइन आ रही है उतनी की उतनी निकल रही है। तो बताओ डेल, ये मान लो वेक्टर फील्ड ए है, तो del dot A at point P क्या मिलेगा अपन को, जीरो ही मिलेगा। मतलब पॉइंट पी इस कंडीशन में ना तो एक सिंक की तरह काम करेगा ना एक सोर्स की तरह काम करेगा, वो एक सिंपल एक नॉर्मल पॉइंट ही होगा, ना सिंक होगा ना कोई सोर्स होगा। आई होप यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। यानी फील्ड के अंदर किसी पॉइंट का नेचर अपन को फाइंड आउट करना है कि यहाँ यहाँ से फील्ड लाइंस बाहर निकल रही हैं या यहाँ फील्ड लाइंस एंटर हो रही हैं या फिर फील्ड लाइंस ना तो एंटर हो रही है ना लीव हो रही है, ऐसा भी पॉइंट हो सकता है। यानी पॉइंट एक सोर्स की तरह काम करेगा, एक सिंक सिंक की तरह काम करेगा, या फिर नाइदर सोर्स नोर सिंक की तरह काम करेगा, वो अपन फाइंड आउट कर सकते हैं। आई होप divergence के बारे में आपको अच्छा खासा आइडिया आ गया होगा। अब अपन बात करते हैं curl of a vector field. किसकी Curl की बात करें, curl of a वेक्टर फील्ड ए। ये फॉर्मूला मान लो मैंने एज्यूम कर लिया एक वेक्टर फील्ड ए, वो की वो पीछे वाली A U, A U cap plus A V, A V cap plus A W, A W cap. ये मान लो मैंने एक वेक्टर फील्ड एज्यूम कर ली और इस वेक्टर फील्ड का Curl आपको निकालना है ना, सॉरी डेल क्रॉस ए से लिखते हैं, इसको पढ़ने का पढ़ना आना चाहिए। Curl of a vector field A इसको ऐसे पढ़ा जाता है। इसका फॉर्मूला क्या होता है, simply one upon H one H two H three, जो इनके फिर आपके एक थ्री बाई थ्री की क्या आएगी, मैट्रिक्स आई, कितनी कितने बाई कितने की, थ्री बाई थ्री बाई की। यहाँ पर कितना हो जाएगा, A U cap, A V cap, A W cap. यहाँ क्या होगा, del by del U, del by del V, del by del W हो जाएगा। इधर कितना आ जाएगा, ए यू, ए वी और ए डब्ल्यू आ जाएगा। और सिंपली यहाँ ध्यान रखना, फर्स्ट में H one, H two, H three, second को छोड़ देना, फिर थर्ड में वापस एच वन, इनके स्केलिंग फैक्टर से मल्टीप्लाई करना है। आई होप ये, ये बस फॉर्मूला होता है, Curl का फॉर्मूला है। आप इसको किसी भी, किसी भी कोऑर्डिनेट सिस्टम में आप इसको कन्वर्ट कर सकते हो। सिंपली वैल्यू, ये Curl का मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और किसी Curl, किसी वेक्टर फील्ड का Curl भी क्या होता है, वेक्टर क्वांटिटी ही होगा। क्या होगा, वेक्टर क्वांटिटी ही होगा। आई होप यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा किसी वेक्टर फील्ड का Curl कैसे फाइंड आउट किया जाता है और इसकी प्रॉपर्टी क्या होती है। इसकी प्रॉपर्टी देखो सिंपली, अगर आपको ऐसा दे दे ए प्लस बी दे दे तो ये सिंपल क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, डेल क्रॉस ए प्लस क्या हो जाएगा, डेल क्रॉस बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, डेल क्रॉस बी हो जाएगा। डेल क्रॉस आपको फाई ए दे दे, क्या फाई ए दे दे, तो सिंपली पहले क्या उतना हो जाएगा, डेल फाई क्रॉस ए लिख सकते हो, या प्लस क्या होता है फाई और क्या करना हो जाएगा डेल क्रॉस। ये दो प्रॉपर्टी आपको Curl के पता होना चाहिए। आई होप आपको divergence का भी अच्छा खासा आइडिया आ गया होगा, Curl का भी अच्छा आइडिया आ गया होगा, और ग्रेडियंट अपने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर अपन Vector Calculus का मेन सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है ना, जहां से आपको सारी मैक्सवेल इक्वेशन की फीलिंग आएगी, सब कुछ समझ में आ जाएगा। Divergence Curl क्या होता है, Curl divergence दोनों एक साथ कब अप्लाई करते हैं, सारी चीजें अपन स्टोक्स थ्योरम क्या होती है, divergence थ्योरम क्या होती है, सारी चीजें मैं कल पढ़ाने वाला हूं। तो फिर कल का लेक्चर अपने लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा। सारी EMT की फीलिंग फर्स्ट चैप्टर जो इलेक्ट्रोस्टैटिक एंड मैग्नेटोस्टैटिक सबको डिफिकल्ट लगता है ना, उस चैप्टर की फीलिंग मैं, मैं ला के दे दूंगा आपको सब कुछ, चाहे चाहे उनका पोटेंशियल हो, मैग्नेटिक पोटेंशियल हो, फ्लक्स हो, सब कुछ आपको दिखेगा। आई होप आपको कल का कल का लेक्चर तो पक्का अटेंड करना ही करना है। आपको अगर EMT समझ में नहीं आती है तो कल के बाद पक्का आने लग जाएगी, फीलिंग आने लग जाएगी, मजा आने लग जाएगा। EMT एक मैथमेटिकल है, कुछ भी नहीं है। फाइव टेन कंसेप्ट होते हैं हर चैप्टर में, वो सिंपल से कंसेप्ट होते हैं। ये कंसेप्ट आपका आपके दो दो टॉपिक कवर हो रहे हैं, मैथ भी कवर हो रही है, EMT भी कवर हो रहा है, दोनों टॉपिक एक साथ कवर हो रहे हैं। आपको तो मतलब दोगुना फायदा हो रहा है। और यहाँ पर पढ़ लो, मैथमेटिक्स में पढ़ने का काम ही नहीं है। मैं सारे क्वेश्चन आपको मैथमेटिक्स वाले भी यहाँ यहाँ पूरे पूरे करवा दूंगा, अच्छे अच्छे क्वेश्चन। तो नेक्स्ट लेक्चर मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा, Vector Calculus का लास्ट लेक्चर ही होगा अपना। उसके बाद अपन स्टार्ट करेंगे इलेक्ट्रोस्टैटिक, जिसके अंदर अपन कूलम्ब्स लॉ पढ़ेंगे। सारे टर्म बहुत ही मजे से पढ़ने वाले हैं, सारे एक एक फीलिंग लेके पढ़ेंगे। तो फिर इस लेक्चर के लिए इतना ही, तो थैंक यू सो मच।